सिरसा का एक मात्र रेजिडेंशल वा डे बोर्डिंग स्कूल जहां पर आपके बच्चे की शिक्षा, खेल एवं कम्पिटिशन की तैयारी एक साथ हो रही है कक्षा थर्ड से होस्ट शुरू, कानपूर, दिल्ली, सीकर वा साथ इंडिया से स्टाफ जो पूरे दिन स्कूल में रहकर बच्चों की तैयारी करवाता है बच्चों के शारीरिक विकास के लिए आउट्वर गेम्स, क्रिकेट, कबड़ी, वॉलीबोल वा अथलेटिक्स, इंडोर गेम्स, बैड्मिंटन, चैस और कैरम, ज्यान जोती पब्लिक स्कूल एवं डिफेंस वे स्पोर्ट्स अकेडमी, सीबी एस ई, एफिलियेटिड, इ बानिक दिवान, कॉंटेक्ट नंबर, 999-257-1111, 8929-55111, इकाल के मुझसे मिलने के लिए आए हैं, पूरे देश के लिए आज सोनो सूद एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन बन चुके हैं, देश भर में, जब भी, जहां भी, कोई मुसीबत में होता है, तो एक सोनो सूद जी को मेसेज, या ट्विटर, या कोई फोन कॉल, या मुझे पता चला है, हजारों लोग इनके घर पे रोज पहुंचते हैं, जो इनके पास जिस भी तरह की मदद, चाहे वो मेडिकल मदद हो, चाहे वो खाने की मदद हो, चाहे वो किसी भी चीज की लेने के लिए पहुंचता है, उसको मदद मिलती है, यह अपने आप में एक अजूबा है, अपने आप में एक करिश्मा है, कि जो इतनी सारी सरकारे नहीं कर पारी, वो आज सोनो सूद जी कर रहे हैं, तो अभी इनके साथ काफी लंबी बातचीत हुई, हमने समझा इनके सा इतना बड़ा नेटवर्क इनके से बनाया, इतने रिसोर्स कैसे आए, हमने दिल्ली सरकार में जो अच्छे काम चल रहे हैं, उसके बारे में भी सोनो सूद जी को हमने बताया, एक जो अच्छा डवलप्मेंट है कि जो हमारा दिल्ली में हम देश के मेंटोर्स, नाम से कारेकरम अभी पाइलिट बेसिस पे चल रहा था, अब कुछ दिनों के बाद इसको लाउंच किया जाएगा, मैं बहुत ब्रीफली इसको बता देता हूं कि जैसे जो खासकर सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं, वो बच्चे बहुत गरीब बैक्गराउंड से आते हैं, उन बच्चों के परिवारों में उनको सही दिशा और गाइडन्स देने वाले लोग कम होते हैं, मान लीजिए कोई बच्चा फैशन डेजाइनर बनना चाहता है, कोई बच्चा सिंगर बनना चाहता है, कोई बच्चा कोई पर्टिकलर केरियर उसे पता नहीं होता है, मैं कहां जाओं, किस के पास जाओं, कैसे जाओं? उसके परिवार के लोग भी उसको नहीं बता पाते हैं. ऐसे में हम लोग अपील कर रहे हैं देश के लोगों से, जो पढ़े लिखे लोग हैं, कि आप आईए, सामने आईए, और सरकारी स्कूल के एक, दो, तीन जितने भी आप बच्चे ले सकते हैं, आप उतने बच्चों को के मेंटॉर बनियें, तो उनसे आप लगातार फोन पे बातचीत करते रहिए, उनको फोन पे आप गाइड करते रहिए, बच्चे आपको फोन करकर के पूछते रहेंगे, और कई बच्चे स्ट्रेस में होत तो देश के मेंटॉर कारेकरम के लिए सोनु सूद जी हमारे ब्रैंड अम्बैसेडर बनने के लिए तयार हो गए है जिसके लिए मैं उनका बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूं उन्होंने काये कि वो भी कुछ बच्चे बच्चों के मेंटॉर बनेंगे और वो लोगों को अपील करेंगे देश भर के लोगों को कि वो भी मेंटॉर बनेंगे अमें सोनु सूद जी से रिक्वेस्ट करोगा कि वो थांक यू सो मच अरविन सर, मनिक सर, रागर भाई, और गिविविन में इस ओपिशुनिटी कि आज मैं इस प्लाटफॉर्म के से हूँ, विजनरी के साथ मैं सर को विजनरी से बोलता हूं कि जब एजुकेशन का नाम आता है तो देश में दिली का नाम हमने हमेशा देखा है क अगर एजुकेशन हो तो डेली जैसी हो, and I think it's very important कि हमारे देश में अगर ग्रोथ तभी हो सकती है, जब एजुकेशन का स्तर बढ़ेगा, और मुझे बताने की जरुरूरत नहीं है कि डेली में किस लेवल का चेंज़स हाया है, and all thanks to sir for that. जब lockdown शुरू हुआ, you know, लाखों migrants के साथ, लोगों के साथ जुड़े, उनकी medical की problem देखी, तो एक education एक बहुत बड़ा मुद्दा था, पहले lockdown में करीबन 2,000 से 2200 बच्चों को हमने बढ़ाया, और अभी करीबन 20,000 बच्चों को, you know, as suit charity foundation हम लोग पढ़ा रहे हैं, लेकि जैसा अरविंसर ने कहा कि एक बहुत बड़ा question mark होता है, कि उनको पता नहीं है कि क्या करना है, मैं क्या करूँ, कई बार हमारे जो अच्छी families के माबाब होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, बताते हैं कि वह आपको engineer बना है, doctor बना है, MBA कीजे, कोई भी कीजे, लेकिन ऐसे बहुत सारे families हैं, जिनको बताने वाला कोई नहीं है, उनको एक रास्ता तो दे दिया आपने, एक platform दे दिया, अच्छा स्कूल दिया, अच्छा सर दिया, लेकिन उन्हें बताने वाला नहीं कि आप करें गया, दिशा कौन सी पखरें, तो उस समय हमें वो लोग जाहिए, ज जो एक बहुत experience साथ में लेकर आते हैं, जो आपके mentor बनते हैं, जो आपको बताते हैं कि आप क्या कर सते हैं, वो हर घर के अंदर कहीं नहीं है, लेकिन उसे पता नहीं है कि वो कैसे उन तो पहुंचे, सो मुझे लगता है कि आज दिली सरकार ने एक वो मौका दिया है आपक अच्छा काम करने का, हम हमेशा बोलते हैं कि यहां करना चाहता हूँ, पहले मैं कुछ बन जाओ, मैं उस लाइक बन जाओ, फिर मैं कुछ करूँगा, मैं establish कर लूँ, मैं अपना business establish करूँ, या मैं successful हूँ, तो मैं जाके मदद करने की कोशिश करूँगा, पर मुझे लगता है कि आप लाइफ में क्या करें, क्या ना करें, मरीश सार अभी मुझे शेयर कर रहे थे, जो मैं बहुत अच्छे धंग से relate कर बारा था, कि हमें पता नहीं चलता कि हम किस से पूछे, मैंने, मैं खुद एक engineer हूँ, जब 11-12 था तो उस समय दो ही profession होते थे, या तो डॉक्ट से औरेडी गुजर चुके हैं, या कुछ सफर तै कर चुके हैं, उन लोगों को mentor बनने का बहुत बड़ा मौका है, बताने का बहुत बड़ा मौका है कि आप आएं, हाथ थामें, मेरे साथ करन भाई भाई भी बैठे हुए, मैं इनको पिछले 10-12 साल से जानता हूँ, लेकि So my request to everyone, जो भी listeners हैं, या हमें सुन पा रहे हैं, आज आपको एक अच्छा काम करने का मौका दिया जा रहा है, देश का mentor बनने का मौका मिला जा रहा है, हम लोग हमेशे हुए शिकायत करते हैं कि बगया यार हमारे लिए फलाना आद भी कुछ नहीं करता, हमारा ये हग बनता है, हमने वोट दिये, वो क्यों नहीं करते, मुझे लगता है, शिकायत करना बहुत आसान है और खुद काम करना थोड़ा सा मुश्किल, क्योंकि हमें पता नहीं है, हमें दिशा नहीं मनती, I think आज दिली सरकार ने ये platform खोल के देश के mentors का platform नहीं बनाया है, बलकि आपके ल देश भक्ति वाली कोई फिली नहीं होगी और उससे बड़ा देश को योगदा नहीं होगा अगर आप वो कर भाएं, so I think it's a great opportunity, and I feel blessed कि आज, under the leadership of Arvind Sir, Manish Sir and Raghav Bhai, that they have given me an opportunity कि मैं और हजारों नहीं लाखों, लोगों तक लाखों, लोगों तक लाखों, लोगों तक लाख आदे होना है, and you know, do and tell us. Thank you so much for this Sir. Sir, any discussion about bondiap elections, because obviously the consciousness from the counter. No politics, no politics, no politics discuss any of this. I think that, that it's a great reward to you. My question is for Sir, Sir, are you interested in fantastic elections, either you or anybody? Sir, go ahead and ask me, sorry. पर इहां जी, परेखी सब आले हैं जी, परेखी सब आले हैं, जी, परेखी सब आले हैं जी, जी, परेखी सब आले हैं, जी, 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 we haven't discussed anything political because यह मुझे लगता है मुद्दा अब्धुससे भी बड़ा है and this is above all इसमाँ के साथ गुन्दे का सब्डाल है इसमाँ के साथ गुन्दे का या पुझाव चुनावारा है वहां पाटी भी पेटिशे करेंगा सर जो अच्छा काम करें सारे अच्छी हैं मुझे कल कोई आप अच्छा काम करें मापके पीशे पीशे आरे हुआ है मुझे ना मैं बता रहा हूं पिछले मुझे पता भी नहीं तब से मुझे आफ़ परस आती रही है लेकिन मैंने कभी सोचा नहीं करने का और इजलेकर भी प्लेटिकल डिसकेस्टिन गया मुझे ऐसा लगता है कि जिसकी सोच है इसको दिशा अपने आप दिख जाती है और जो अरिन सर की लिडर्शिप में डेली में हुआ है वो किसी को बताने के जूरत नहीं वो सिर्फ experience किया जा सिता है और मुझे लगते हैं ना सिर्फ पंजब देश के हर कोने में होना बड़ा इंपोर्टन है हर एक नहीं इसमें अश्चा कि कोई प्लिटिकल मतब सोच दूर दूर तक नहीं हमारा हमने सोचा भी तो हम चाहे पिए और देश के मेंटर बनने की कोशिश कर रहे हैं हम जोगे अभी जो लॉंच होगा इसका देश के मेंटर का जैसे मैंने बताया कि सोनु जी उसके ब्रैंड एमबसेडर हैं लगबग अरूंड मिड सेप्टेंबर डेट अभी फिक्स कर लेंगे उसका सेख्वें बहुत का लॉंच होगा अभी पाइलेट प्रोजेक्ट हमने किया था पिछले एक त्व एक त्वह साल से वो पाइलेट परजेक्ट बहुत सब्सक्सर्फुल रहा हमारा जो मेंटर्स थे उनके भी एक्संपीरियंस बहुत अच्छे थे जो बच्चे थे उनके भ तो मैं आज मुलाकात हम देड़ घंटा वेटे लेकिन हम यह मेंटॉर वाले कारेकरम में और इनके काम को सुनने में और उसमें इतनी ज्यादा मश्बूल हो गए वो डिसकस करने का मौका नहीं मिला बड़ उसको फाइनलाइज करने के पहले भी विल डेफिनिटली शो इटो में और यह में आफिसर्पर मेराइल अर्च्छ एलड़ बड़ इनके काम करने मौका सुनने खिटे बंग्यादा का जिए विल प्राइनलाइब डंग्या भ्ड़ के रच्टर अवर में हम फ्रेस्ट्पर चार्पर और खाव काम यह बग्यादा तो तो फ्रिप्तुम्ह ऑम